हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Alauddin Khalji ने अपने रूल के दौरान कौन-कौन से Architectural Monuments बनवाए थे। बेसिकली जितने भी Architectural Monuments Alauddin Khalji ने बनवाए थे उनमें से ज़्यादातर कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स के अंदर हैं। और इसके अलावा Alauddin Khalji ने दिल्ली के अंदर एक नई सिटी बनवाई थी जिसका नाम है सिरी फोर्ट। तो सबसे पहले हम लोग उन Architectural Monuments की बात करते हैं जो कि कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स के अंदर हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स किला राय पिथौरा का पार्ट है, जो कि एक किला है यानी एक फोर्ट है, जिसे अनंगपाल तोमर the second ने बनवाया था। अनंगपाल तोमर एक राजपूत रूलर थे जिन्होंने 1051 एडी से लेकर 1081 एडी तक रूल किया था और इन्हें दिल्ली का फाउंडर माना जाता है। अनंगपाल तोमर ने इस किले को नाम दिया था लाल कोट, लेकिन बाद में पृथ्वीराज चौहान ने इसका नाम बदल कर कर दिया था किला राय पिथौरा। तो चलिए अब देखते हैं कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स को और देखते हैं कि कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स के अंदर Alauddin Khalji के क्या-क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर कुब्बतुल इस्लाम नाम की एक मस्जिद को देख सकते हैं जिसे कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। लेकिन इसी मस्जिद को बाद में इल्तुतमिश और उनके बाद Alauddin Khalji ने काफ़ी ज़्यादा एनलार्ज करवाया था। तो ये था Alauddin Khalji का पहला कॉन्ट्रीब्यूशन। इसके अलावा इनका दूसरा कॉन्ट्रीब्यूशन था अलाई दरवाज़ा, जो कि कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स के एंट्रेंस पर है। तो बेसिकली इस दरवाजे से एंटर होने के बाद आप कॉरिडोर में पहुंचोगे और कॉरिडोर को क्रॉस करने के बाद आप कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद तक जा सकते हैं। इनफैक्ट इसी रास्ते के थ्रू आप कुतुब मीनार तक भी पहुंच सकते हैं। और कुतुब मीनार तक पहुंचने का एक ऑल्टरनेट रूट भी है जो आप यहां पर देख सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि एक दरवाज़ा बनाने में कौन सी बहुत बड़ी बात है, इसके बारे में हम लोग इतना डिस्कशन क्यों कर रहे हैं। तो बात यह है कि ये दरवाज़ा काफ़ी स्पेशल है। इसके ऊपर ये जो डोम आप देख रहे हैं, इस तरह का परफेक्ट डोम इंडिया में पहली बार बनाया गया था। इसके अलावा भी जो कारीगरी इस दरवाजे में हुई है उसके लिए इस्लामिक मेथड ऑफ कंस्ट्रक्शंस को यूज़ किया गया था। इसीलिए ऐसा माना जाता है कि ये पहला इंडियन मॉन्यूमेंट है जिसे इस्लामिक मेथड ऑफ कंस्ट्रक्शन द्वारा बनाया गया। यहाँ पर इस दरवाजे में जिस तरह का Architecture आपको देखने को मिलता है इसे क्लासीफाई किया जा सकता है अंडर सेलजुक Architecture में। इनफैक्ट Khalji Dynasty के दौरान जितना भी Architecture आपको देखने को मिलेगा वहाँ पर आपको सेलजुक Architecture ही देखने को मिलेगा। इसका रीज़न इसी वीडियो में हम लोग थोड़ी देर में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए अब देखते हैं कि Alauddin Khalji ने कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स के अंदर और कौन-कौन सी चीज़ें बनवाई। यहाँ पर आप अलाई मीनार को देख सकते हैं। इसे Alauddin Khalji ने बनवाया था। एक्चुअली Alauddin Khalji कुतुब मीनार से दुगनी हाइट की मीनार बनाना चाहता था और वही कंस्ट्रक्शन यहाँ पर हो रहा था, लेकिन ये कंस्ट्रक्शन बीच में ही रुक गया क्योंकि 1316 में ही Alauddin Khalji की डेथ हो गई थी। अब क्योंकि यहाँ पर कुतुब मीनार की बात हो रही है तो कुतुब मीनार के बारे में आपको ये तो पता ही है कि इसका कंस्ट्रक्शन शुरू करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने और इसको कंप्लीट करवाया इल्तुतमिश ने। लेकिन यहाँ पर आपको एक इंस्क्रिप्शन देखने को मिलती है जहाँ पर लिखा हुआ है विजय स्तंभ। इसे नागरी में इंस्क्राइब करवाया था Alauddin Khalji ने।
तो ये थे Alauddin Khalji के कंट्रीब्यूशन कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स के अंदर, जो कि किला राय पिथौरा का पार्ट है। लेकिन Alauddin Khalji ने अपने रूल के दौरान एक और किला बनवाया। इस किले को कहा गया सीरी फोर्ट। सीरी फोर्ट किला राय पिथौरा से जस्ट पाँच किलोमीटर दूर है और किला राय पिथौरा से ये नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन में है। सीरी फोर्ट को सेकंड सिटी ऑफ दिल्ली कहा जाता है। बेसिकली दिल्ली के अंदर सेवन सिटीज़ हैं, जिन्हें हम लोग एक एक करके कवर करेंगे। लेकिन अभी आपको ये पता होना चाहिए कि Siri Fort second city of Delhi है, जिसे Alauddin Khalji ने बनवाया था। इससे पहले जो फर्स्ट सिटी ऑफ दिल्ली थी उसका नाम है किला राय पिथौरा, जिसे अनंगपाल तोमर ने बनवाया था। बट एक नई सिटी क्यों बनवानी पड़ी, हमें इसके रीज़न को समझना चाहिए। बात यह है कि Alauddin Khalji के समय में मंगोल्स के लगातार अटैक हो रहे थे और इन मंगोल अटैक से दिल्ली को सुरक्षित करने के लिए ही सीरी फोर्ट को बनवाया गया था। हिंदुस्तानी में सीरी का मतलब होता है सर यानी हेड, और ऐसा कहा जाता है कि इस फोर्ट का नाम सीरी फोर्ट इसलिए रखा गया क्योंकि मंगोल्स के अगेंस्ट वॉर में जिन मंगोल सोल्जर्स को पकड़ लिया गया था उन सोल्जर्स के सर कटवाकर सीरी फोर्ट की नींव में भरा गया था। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि Khalji Dynasty के दौरान जितने भी Architectural Monuments बने वहाँ पर आपको सेलजुक Architecture की झलक देखने को मिलती है। तो सीरी फोर्ट के अंदर जितना भी Architecture है वहाँ पर आपको सेलजुक Architecture ही देखने को मिलता है। इसका रीज़न ये है कि ये वो समय था जब वेस्ट एशिया में मंगोल्स इन्वेजन हो रहे थे, तो इसी वजह से काफ़ी सारे सेलजुक्स दिल्ली में माइग्रेट कर गए थे। इनमें काफ़ी सारे लोग क्राफ्ट्समैन भी थे जिन्होंने यहाँ के Architecture में कंट्रीब्यूट किया। सीरी फोर्ट के अंदर एक बहुत ही फेमस पैलेस भी है जिसका नाम है महल हज़ार सतून। बेसिकली इस पैलेस के अंदर एक हज़ार पिलर्स हुआ करते थे। हालांकि आज की डेट में तो ये पैलेस रुइंस में है। आप देख सकते हैं कि ये पैलेस अंदर से कैसे दिखता था। इसके अंदर बहुत सारे पिलर्स अभी हैं, लेकिन ज़्यादातर पिलर्स अब टूट चुके हैं और बाहर से देखने में ये पैलेस कुछ इस तरह का है। अब इस पूरी की पूरी सिटी की पानी की व्यवस्था के लिए Alauddin Khalji ने एक बहुत बड़ा सा गड्ढा खुदवाया। ये बेसिकली एक वाटर टैंक था जिसे बनाया गया था रेन वाटर कलेक्शन के लिए, ताकि यहाँ पर इकट्ठे हुए पानी से सीरी फोर्ट की वाटर रिक्वायरमेंट्स को पूरा किया जा सके। Alauddin Khalji ने इस वाटर टैंक को नाम दिया हौज़ अलाई। पर्शियन लैंग्वेज में हौज़ का मतलब होता है वाटर टैंक। आगे चलकर फिरोज शाह Tughlaq ने इस हौज़ अलाई का नाम चेंज करके कर दिया हौज़ खास, और आज की डेट में भी इसे दिल्ली में हौज़ खास के नाम से ही जाना जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने उन सभी Architectural Monuments को कवर किया जिन्हें Alauddin Khalji ने बनवाया था। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.